बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं Colour full Triangle Lace, जिसके लिए मैंने यहाँ पे कलरफुल जो है वो फैब्रिक ले लिया है। मैंने यहाँ पे पांच कलर लिया है। उसके बाद में हम यहाँ पे कार्डबोर्ड ले लेंगे और इसके ऊपर हम ट्रायंगुलर शेप में इस तरह से निशान लगा के कट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे थ्री इंच देखिए यहाँ पे साइड में लिया है और यहाँ पे मैंने टू इंच के हिसाब से लिया है, क्योंकि मुझे यहाँ पे थोड़ा सा लंबा ट्रायंगल बनाना है। सबसे पहले हम इसकी जो है कटिंग कर लेंगे। डायरेक्ट फैब्रिक पर भी आप बना सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से कार्डबोर्ड कट करके रखेंगे तो आपके लिए आसानी हो जाती है। तो हमने यहाँ पे ये शेप कट कर लिया है। किसी भी शेप का जो है आप बना सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे ट्रायंगल बना रहे हैं। उसके लिए सबसे पहले हम एक फैब्रिक लेंगे, उसको हम फोर फोल्ड करेंगे इस तरह से। उसके बाद में जो हमने ट्रायंगल कट किया है उसको हम रखेंगे और यहाँ पे हम इसकी आउटलाइन बना लेते हैं। तो यहाँ पे जितना भी फैब्रिक हमारे पास है उसके अंदर हम इस ट्रायंगल को एडजस्ट करेंगे। तो आपको जितनी लंबी लेस बनानी है उस हिसाब से आपको जो है वो फैब्रिक कट करना होगा। हमें यहाँ पे डबल फैब्रिक यूज़ करके एक ट्रायंगल बनाना होता है, तो इसलिए हमें यहाँ पे ज़्यादा ट्रायंगल की ज़रूरत है। तो जितना इसमें एडजस्ट हो रहा है हम यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे। उसके बाद में ड्रॉ करने के बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे। तो अगर आप सिंगल सिंगल फैब्रिक से बनाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा वक्त लग जाएगा। तो हम जो है इसमें कपड़े को कई बार फोल्ड करेंगे, उसके बाद में इस तरह से ड्रॉ करेंगे और फिर हम कटिंग करेंगे, ताकि हमारे पास एक साथ में काफ़ी ज़्यादा ट्रायंगल जो है वो बन के तैयार हो जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने आउटलाइन कर ली है, इसकी भी हम आउटलाइन यहाँ से कर लेते हैं। तो जितने भी कलर का फैब्रिक हमारे पास है हमें इसी तरह से आउटलाइन करके उसकी कटिंग करनी है। तो मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया आउटलाइन। उसके बाद में हम पहले एक्स्ट्रा फैब्रिक इसमें से निकाल देते हैं, क्योंकि मैं आपको सिखा रही हूँ छोटी सी लेस बनाना। तो जितना ट्रायंगल मैं आज कट करके निकालूंगी उसमें मेरी जो है वो एक मीटर तक लेस बनेगी। तो बहुत ज़्यादा लंबी मैं नहीं बना रही हूँ। अगर आपको बहुत ज़्यादा लंबी बनानी है तो उस हिसाब से आपको ज़्यादा ट्रायंगल की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे हम देखिए इस तरह से कटिंग कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रायंगल हमारा कट चुका है। तो इसी तरह से सारे ट्रायंगल को हमें कट करना है। तो मैंने यहाँ ब्लू कलर में भी सेम उसी तरह से मार्किंग कर दी है, रेड कलर में भी मैंने किया है और सारे ट्रायंगल को मैंने देखिए इस तरह से कट कर लिया है। अब हमें इसमें स्टिचिंग कैसे लगानी मैं आपको बताती हूँ। पहले हमें फैब्रिक को जो है वो बराबर कर लेना है, यानी उल्टी साइड हमें इस तरह से फोल्ड करके इसे रखना है। उसके बाद में हम यहाँ से देखिए इस पर सिलाई लगाएंगे। तो हमें यहाँ से बस ज़रा सा ही छोड़ना है कपड़े को और यहाँ साइड साइड से हम सिलाई लगाएंगे और एक हिस्से को हम खुला ही रखेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको सिलाई लगानी है, बहुत ज़्यादा किनारे पे इसे नहीं लगाएं, वरना जब हम इसे पलटेंगे तो आ, कपड़ा जो है वो साइड से निकल सकता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे ट्रायंगल पे इस तरह से सिलाई लगा दी है, आप देख सकते हैं मैंने एक साथ में पहले सारी सिलाई लगा दी है। उसके बाद में हम जो है इसे टर्न करेंगे।
तो इसे सबसे पहले हम यहाँ से अलग कर लेते हैं, जितना भी हमने यहाँ पे सब जॉइंट किया है, क्योंकि हमने एक साथ में सबकी सिलाई लगाई तो ये एक साथ में ऐसे धागे से जॉइंट हो गया है। तो यहाँ पे हम एक इस तरह से कट लगा देते हैं। उसके बाद में हम इसे यहाँ से टर्न करेंगे। तो टर्न करने के बाद इसका पॉइंट निकालना होगा, जिसके लिए आप कोई भी नोकीली चीज़ यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर लिया है, इससे हम इस तरह से इसका पॉइंट निकाल देंगे। तो देखिए बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी इस तरह से ट्रायंगल हमारा जो है वो तैयार हो गया है। इसी तरह से मैंने देखिए दूसरा भी इस तरह से टर्न कर लिया है। तो यहाँ पे इतना करने के बाद में आपको इसे बराबर करना है, यानी ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है यहाँ से कट कर लेंगे। तो सेम इसी साइज़ का हम इसके ऊपर भी रखेंगे और इसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो सारे ट्रायंगल को जो है हमें इसी तरह से बना के तैयार कर लेना है, बहुत ही आसान हो जाता है। देखिए मैंने यहाँ पे सारे ट्रायंगल को जो है वो पलट लिया है, बहुत ज़्यादा इसमें वक्त नहीं लगता है। उसके बाद में मैंने इसे प्रेस से अच्छी तरह से बिठा लिया है, क्योंकि प्रेस करने के बाद में ये देखिए अच्छी तरह से ये बिल्कुल फ्लैट हो जाता है, जिसमें हमें जो है आसानी हो जाएगी लेस बनाने में। उसके बाद में हम यहाँ पे इस तरह की लेस ले लेंगे। ये जो बॉल वाली लेस है पहले बहुत ज़्यादा चलती थी, तो मेरे पास हर कलर की है। मैंने सोचा इसमें मैं वाइट कलर यूज़ करूँ, क्योंकि मैं मल्टी कलर का फैब्रिक यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो जो कलर आपको पहले रखना है वो आप देखिए इस तरह से पहले अरेंज भी कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट चाहें तो एक एक कलर करके आप यूज़ कर सकते हैं। तो लेस को हमें जो है इस तरह से रखना है, बॉल को हम नीचे की तरफ रखेंगे और लेस का जो पतला वाला हिस्सा है उसके नीचे हम ट्रायंगल को दबाते चले जाएंगे। तो हमें जो है सिलाई बस हमारी लेस के ऊपर ही लगाना है। अगर आपको डायरेक्ट इस तरह नहीं आ रहा तो आप सिंगल फुट यूज़ करके भी मशीन में इस तरह सिलाई लगा सकते हैं, लेकिन डबल फुट में भी आसानी से सिलाई हो रही है। बस आपको यहाँ पे बॉल को एक तरफ करते चले जाना है और कलर का जो हमने यहाँ पे ट्रायंगल लिया है वो अलग अलग करके हम यूज़ करेंगे, यानी डबल डबल कलर हम एक साथ में नहीं यूज़ कर रहे हैं। हमने पाँच यहाँ पे कलर यूज़ किया है, तो जब पाँच कलर हमारा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में हम दोबारा से उसे रिपीट करेंगे, यानी हमने जो फर्स्ट टाइम कलर जो यूज़ किया है फर्स्ट वाला, उसके बाद से हम लाइन से सेम कलर हम लगाते चले जाएंगे। तो इस तरह से जो है हम इस लेस को अपनी कंप्लीट करेंगे। तो हमें बस यहाँ पे कलर का ही ध्यान रखना है। अगर आप जो है सिंगल कलर का बनाना चाहें तो भी आप बना सकते हैं। तो इस तरह की लेस आप बना के अपने दामन में, ड्रेसेस में लगा सकते हैं, स्लीव्स में लगा सकते हैं, और आप चाहें तो अपने दुपट्टे के चारों तरफ भी इस लेस को लगा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दुपट्टा बन के तैयार होता है इस लेस से। और इस लेस को जो है आप कुशन कवर पर भी लगा सकते हैं, चादर पर भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये मल्टीपर्पज़ लेस है और इस लेस को बनाने में खर्चा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा मतलब आसान भी है, आपका वक्त भी बच जाता है। तो यहाँ पे हमने सारी लेस को इस तरह से कंप्लीट कर लिया, आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। तो कोई ज़रूरी नहीं कि आप इस तरह की बॉल वाली लेस ही यूज़ करें, अगर आपके पास सिंपल जो है गोटा लेस है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास कोई भी लेस नहीं है तो आप जो है डायरेक्ट सैटन रिबन ले लें, जो बारीक वाली मिलती है, बहुत ही ज़्यादा सस्ती आती है, तो उससे भी आप इस तरह की ट्रायंगल लेस बना के तैयार कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हर तरह की लेसेस को देखने के लिए मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। तो इंशाल्लाह आपको मिलती हूँ मैं अगली वीडियो में। जब तक के लिए अपनी दुआ में याद रखिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।